हेलो दोस्तों, Rail Karwaan चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। हमारी भारतीय रेलवे रेल नेटवर्क के क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा विशाल है और इसके कार्य करने की प्रणाली इससे भी ज़्यादा जटिल है। तो आज हम भारतीय रेलवे के एक ऐसे कार्य प्रणाली के बारे में जानने वाले हैं जिससे बहुत कम लोग ही ज्ञात हैं। तो आज के इस वीडियो में हम यह जानने वाले हैं कि diesel shed क्या है और भारतीय रेलवे में इसकी क्या भूमिका होती है। तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिए और हमेशा की तरह हम आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और लेटेस्ट वीडियोस देखते रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए। तो चलिए आज का Rail Karwaan शुरू करते हैं। सामान्य शब्दों में diesel shed को डीजल लोकोमोटिव का सेवा केंद्र कहा जा सकता है। जैसे इतने किलोमीटर या महीने के बाद आपको अपनी कार या बाइक की सर्विस करनी होती है, उसी तरह लोकोमोटिव को भी इसकी जरूरत होती है और यह भारतीय रेलवे में diesel shed द्वारा नियंत्रित किया जाता है। इसलिए विशेष दूरी या महीने तय होने के बाद लोकोमोटिव आते हैं और उनके शेड पर जाते हैं। यहाँ केवल पकड़ है, लोकोमोटिव को अपने होम शेड या निर्धारित शेड में आना होगा। जब तक स्थिति खराब ना हो, सेवा समय पूरा होने पर यह किसी भी यादृच्छिक शेड में नहीं जा सकता है। भारतीय रेलवे में इसकी भूमिका है बिना ब्रेक डाउन ऑन रन, मतलब लोको फेलियर बनाए लोकोमोटिव को चलाना। इसलिए यह सुनिश्चित करने में एक प्रमुख भूमिका निभाता है कि उनके इंजन बिना किसी समस्या के चलें, लोको चलाने के लिए फिट है, प्रत्येक भाग काम करने की स्थिति में है और रेलवे से आने वाली मांग के आधार पर संचालन के लिए लोको निर्धारित कर सकते हैं। हम आशा करते हैं कि अब आप लोग समझ गए होंगे कि diesel shed क्या होता है और भारतीय रेलवे में इसकी क्या भूमिका होती है। अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर भारतीय रेलवे से जुड़ी सभी जानकारी आपको मिलती रहेगी। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। तो फिर मिलेंगे किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।